हाय फ्रेंड्स, अगर आप हमारे वीडियो को सबसे पहले देखना चाहते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
एनडीटीवी इंडिया को मिला best news channel of the year का अवार्ड। रवीश बोले, चैनलों को उन्मादी भाषा से बचना चाहिए। ईएनबीए अवार्ड्स 2018 की घोषणा हो गई है। इस बार अवार्ड समारोह में एनडीटीवी इंडिया का जलवा दिखा। एनडीटीवी इंडिया को best news channel of the year के अवार्ड से सम्मानित किया गया। इसके साथ ही चैनल के रिपोर्टर सौरभ शुक्ला को young professional of the year चुना गया। अवार्ड समारोह में चैनल की तरफ से ये पुरस्कार लेने के लिए वरिष्ठ पत्रकार रवीश कुमार के साथ साथ एनडीटीवी इंडिया की पूरी टीम मौजूद थी। इस मौके पर रवीश कुमार ने इस अवार्ड के लिए चुने जाने पर सभी का शुक्रिया अदा किया और मौजूदा दौर में मीडिया के भड़काऊ रवैया पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि हम ऐसे माहौल में उन्माद की भाषा से इस्तेमाल करने से बचें। इस पेशे का असूल यही है कि हम काम करते हुए हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि ना तो खुद भावनाओं में बहेंगे और ना ही किसी को उकसाएंगे। रवीश कुमार ने कहा कि आप जब यहाँ से जाएंगे तो अपने ट्वीट को एक बार पढ़िएगा। मैं मजा खराब नहीं करना चाहता, लेकिन आप चैनल वालों ने सच में हिंदुस्तान का मजाक खराब कर दिया है, जो भाषा और जिस तरह से काम चल रहा है। उन्होंने एनडीटीवी की तारीफ करते हुए कहा कि पिछले पाँच साल से आज या कल जब कोई दस साल बाद यूट्यूब के तहखाने में जाकर ढूंढेगा कि इस समय कौन क्या कर रहा था, तब पता चलेगा कि कोई एनडीटीवी भी था जो भीड़ नहीं बन रहा था। ना हम भीड़ बन रहे हैं, ना हम भीड़ बना रहे हैं। रवीश कुमार ने मीडिया को उसकी जिम्मेदारी याद दिलाते हुए कहा कि जनता को आपसे बहुत उम्मीदें हैं। हम यूं ही घटना से पहले या घटना के बाद भी गांवों और घर से जुड़े रहते हैं। हमें मालूम है कि उन घरों से आने वाले सीआरपीएफ के जवानों के मां-बाप पर क्या गुजरी है। हम इस घटना की भावना से नहीं बोल रहे हैं, लेकिन उनकी तारीफ को हमने लंबे समय से कवर किया है। इसलिए हम कहते हैं कि अगर आपके जज्बातों में ईमानदारी है तो अर्धसैनिक बल के पेंशन की लड़ाई लड़ लीजिए। वे ठेले वाले, टेम्पो वाले, किसान और मजदूरों के घर से आते हैं। वह आ रहे हैं तीन मार्च को और अपनी अपनी राष्ट्रभक्ति का इम्तिहान दे दीजिए और ट्वीट करिए कि पीएम जी अब आपका भाषण बाद में सुन लेंगे, लेकिन आप पहले इनको पेंशन दीजिए। उन्होंने आगे कहा कि रवीश की टाइम कभी खत्म नहीं हो सकता। आपको हजारों अवार्ड मिल जाएंगे, लेकिन कभी रवीश खत्म नहीं होगा। पत्रकारिता में हर आम आदमी कभी ना कभी कोई ना कोई रवीश ढूंढेंगे। मैं आपसे अनुरोध करता हूँ कि हम सब आपस में जहर ना घोलें और ना अपनी आदत से जनता के बीच, दर्शकों के बीच सनक की हवा की तेज करें। ये हमारी जिम्मेदारी है।
Mind The News रूम की report. Thank you for watching our video. अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।